Hello everyone, on the behalf of Study IQ मैं आदित्य वैभव आप सबका स्वागत करना चाहूंगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग मेरे पीछे थंबनेल देख ही रखे होंगे, एक नया चैनल लॉन्च हो चुका है आप सबके लिए फॉर पीसीएस और Study iq PCS इस चैनल का नाम है। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है एक बार इस चैनल को विजिट कीजिए, क्योंकि ये चैनल आप सबके लिए ही है। और हमारे चैनल का एक थीम है कि अब हम एसडीएम बन के रहेंगे और ये आपके सपने सिर्फ आपके नहीं है, ये हमारे पूरी की पूरी Study IQ टीम का सपना है। तो अब हम एसडीएम बन के रहेंगे। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। ये मेरा वीकली प्लान है, मैं हर रोज आप सबको आठ बजे आता हूं पढ़ाने और ये मेरा वीकली प्लान है। जैसे कि आज मंडे है तो मंडे को हम लोग आज पढ़ेंगे bihar polity, ट्यूसडे को हम लोग करते हैं बिहार इकोनॉमी, वेंसडे को हम लोग करते हैं बिहार मिसलेनियस और थर्सडे को बिहार सेंसस, बिहार की जनगणना, और फ्राइडे को बिहार हिस्ट्री, बिहार का इतिहास, और सैटरडे को आपके बिहार Geography यानी कि बिहार का भूगोल हम लोग कवर अप करते हैं। तो ये मेरा शेड्यूल है, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, क्योंकि अगर आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे तो आप एक क्रोनोलॉजिकल तरीके से एक बेसिकली एक प्लान्ड वे में अपनी तैयारी को आप कर सकते हो। हर रोज आठ बजे ये शेड्यूल आपको फॉलो अप कराई जाती है। क्लास को स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ चीजें आपको बताना चाहूंगा कि हमारे Study IQ की तरफ से Principles of Indian Geography एक किताब है, ये आपके UPSC और State PCS दोनों को कवर अप करेगी। ये आपके आ चुकी है, तो आप इस चाहें तो इस किताब को आप ऑर्डर कर सकते हो। मैं बोल रहा हूं इसलिए नहीं, आप ऑर्डर इसलिए कीजिए क्योंकि इसके बहुत सारे फीचर्स हैं। जैसा कि आपको पता ही होगा कि Geography एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको हम रट्टा नहीं मार सकते हैं, मतलब रट्टा मारने से ज्यादा आसान होता है कि हम उसको समझ करके पढ़ें। तो आपको ये किताब ऑर्डर करना चाहिए, इसलिए नहीं कि मैं बोल रहा हूं, इसलिए ऑर्डर करना चाहिए क्योंकि इस किताब में आपको पूरी की पूरी इंडिया की फिजिकल, ह्यूमन और इकोनॉमिक Geography की कंप्लीट कवरेज मिल जाती है। ये आपके State PCS और UPSC दोनों को कवर अप करता है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली इस किताब में आपको बहुत ही आसान भाषा का इस्तेमाल किया गया है, बहुत ही आसान भाषा का इस्तेमाल किया गया है और बहुत ही अच्छे अच्छे कंटेंट दिए गए हैं जिसको आप आसानी से समझ सकते हो, एक अच्छी क्लैरिटी के साथ, एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग के साथ, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली दो सौ से ज़्यादा Maps दिए गए हैं ताकि आप चीज़ों को अच्छे से देख करके समझ सको। तो इसको आपको इसलिए ऑर्डर करना चाहिए कि यहाँ पे आपको Previous Year Questions भी कवर अप कराए गए हैं ताकि आपको पता चले कि आपने जो टॉपिक को कवर अप किया है वो आपके Previous Year Question में आपके आयोग UPSC या BPSC पूछ रहा है या नहीं। इसके अलावा यहाँ पे आपको केस स्टडी भी मिल जाती है जो कि आपको आपकी तैयारी करने की और या आपकी समझदारी को बढ़ाने के लिए और ज़्यादा मदद करती है। और डू you know का एक अलग सेक्शन है जो कि आपके अंदर की क्यूरियोसिटी बढ़ाता है। तो इस बुक को जल्द से जल्द आप लोग ऑर्डर कर सकते हैं, फ्लिपकार्ट, अमेजॉन दोनों जगह आपके बुक अवेलेबल है। तो आज ही ऑर्डर कीजिए और आप घर बैठे बैठे अपनी इस किताब का डिलीवरी मंगवाइए। और लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गए हैं परचेजिंग लिंक, तो जल्द से जल्द इस बुक को आप लोग ऑर्डर कीजिए।
तो चलिए करते हैं हम लोग आज की अपनी शुरुआत। तो आज का जो ऐसा कि टॉपिक आप लोग दोस्तों देख ही रखे होंगे, Political Structure of Bihar, यानी कि बिहार की राजनीतिक संरचना। ये बिहार विधानसभा देखिए इमेज है। तो दोस्तों जब हम लोग बात करते हैं Political Structure of Bihar के बारे में, तो बिहार एक ऐसा राज्य है जो आज का नहीं, बहुत ही पुराना राज्य है, बहुत ही पुराना। और अगर हम लोग Bihar as a independent province यानी कि एक स्वतंत्र राज्य के रूप में बात करते हैं, तो ये आपके शेरशाह सूरी और अकबर के टाइम से एक स्वतंत्र बिहार एज ए राज्य के रूप में स्टेब्लिश्ड होता हुआ नजर आता है। इसकी कहानी और आगे बढ़ती है और तकरीबन आपके 18वीं शताब्दी तक आते आते, एटीन सेंचुरी तक आते आते बिहार राज्य जो है आपके बंगाल में मर्ज हो जाता है। ये मैं एक बैकग्राउंड आपके पीछे तैयार कर रहा हूं कि बिहार राज्य कैसे बना, क्या है। तो बिहार राज्य जो है 18वीं शताब्दी तक आते आते बिहार राज्य जो है आपका वेस्ट बंगाल के साथ मर्ज हो जाता है। कहानी और आगे बढ़ती है और 12 दिसंबर 1911 को, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट है, ये बीपीएससी भी कई बार यहां से पूछ रखा है। 12 दिसंबर 1911 को इंपेरियल दरबार लगता है और उस इंपेरियल दरबार में बिहार को, उस इंपेरियल दरबार में बिहार और उड़ीसा को, बिहार एंड उड़ीसा को आपके बंगाल से अलग करने की अनाउंसमेंट हो जाती है। बिहार से, बिहार और उड़ीसा को बंगाल से अलग करने का जो अनाउंसमेंट है ये आपके यहाँ पे हो जाता है। और फिर उसके बाद आपके यही आपके एक अप्रैल, फर्स्ट अप्रैल 1912 को बिहार और उड़ीसा अलग हो जाता है बंगाल से, और पटना इन दोनों, मतलब कि बिहार और उड़ीसा अलग हो जाने के बाद पटना इन दोनों की एक राजधानी एस्टेब्लिश्ड होती है। फिर कहानी आपकी और आगे बढ़ती है और 1936 में, 1936 में जो आपका उड़ीसा है, ये उड़ीसा आपके अलग हो जाता है बिहार से 1936 में। और फिर उसके बाद, फिर उसके बाद 1956 में बिहार से कुछ पार्ट को बंगाल में दे दिया जाता है on the basis of linguistic, यानी कि भाषाई आधार पे। और फिर उसके बाद 2000 यानी कि 15 नवंबर, फिफ्टींथ ऑफ नवंबर 2000 झारखंड बिहार से अलग हो जाता है। और फिर इन सब हो जाने के बाद जो बिहार है, वो बिहार आपके बारहवें नंबर का राज्य बनता है एरिया वाइज स्टेट में, और थर्ड लार्जेस्ट, तीसरा सबसे बड़ा बनता है आपके जनसंख्या यानी कि आपके पॉपुलेशन में। कायदे से बिहार बड़े राज्यों की श्रेणी में आता है, तीसरा लार्जेस्ट मतलब कि थर्ड लार्जेस्ट पॉपुलेशन यानी कि तीसरी सबसे बड़ी आबादी आपको बिहार में देखने को मिलती है। तो इतने ज़्यादा आबादी को या इतने ज़्यादा आबादी के ऊपर एडमिनिस्ट्रेशन चलाने के लिए हमें एक स्ट्रक्चर की ज़रूरत पड़ती है, या कहीं पे भी अगर हम एडमिनिस्ट्रेशन चलाते हैं और बिहार जैसे राज्य जहां पे इतनी ज़्यादा आबादी है तो यहां पे आपको एक ज़बरदस्त पॉलिटिकल स्ट्रक्चर की ज़रूरत होती है। और आज की क्लास में हम लोग यही कवर अप करने वाले हैं कि बिहार के पॉलिटिकल स्ट्रक्चर के बारे में। तो दोस्तों ये क्लास अगर आपको अच्छी लग रही होगी तो इस क्लास को आप लोग लाइक कीजिएगा और एक बार क्लास के लिंक को कॉपी कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए आप लोग फटाफट। तो आज की क्लास में जो हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन होने वाला है वो आज की क्लास में हम लोग करेंगे लेजिस्लेचर के बारे में, यानी कि बिहार के लेजिस्लेचर के बारे में, बिहार के विधायिका के बारे में, बिहार के कार्यपालिका के बारे में, एग्जीक्यूटिव के बारे में, और बिहार के न्यायपालिका यानी कि बिहार के जुडिशरी के बारे में आज के इस क्लास में हम लोग कवर अप करेंगे और जानेंगे कुछ इंपॉर्टेंट और बेसिक्स पॉइंट्स जो कि आपके बीपीएससी एग्जाम में क्वेश्चंस पूछिए जाते हैं अमूमन, वहां से हम लोग कवर अप करेंगे। तो चलिए सबसे पहले टॉपिक की तरफ हम लोग अगर बढ़े तो पहला टॉपिक आपका है लेजिस्लेचर यानी कि आपके विधायिका। तो जब हम लोग लेजिस्लेचर की बात करते हैं, जब हम लोग विधायिका की बात करते हैं, तो हमारा बिहार जो है वो आपके बाई कैमरल असेंबली है। अब आप सबके मन में एक प्रश्न बनता होगा कि सर बाई कैमरल या फिर द्विसदनीय विधानसभा आखिर होती क्या है, यानी कि बाई कैमरल या, या फिर आप कह लीजिए कि द्विसदनीय विधानसभा आखिर होती क्या है। तो बाई यानी कि टू, बाई यानी कि दो या टू, इसको हम लोग दुई भी कह सकते हैं। तो जहां पे जो आपकी असेंबली हो या जहां की जो आपकी विधानसभा हो वो दो हो, जैसे कि हम लोग अब बात करते हैं हमारे पार्लियामेंट की, संसद की, तो वहां पे आपके राज्यसभा लोकसभा है। वैसी कुछ ऐसे राज्य हैं जहां की आपकी जो विधानसभा है वो भी आपके बाई कैमरल है, वो भी आपके द्विसदनीय है। उनमें से एक हमारा बिहार भी आता है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें कि ऐसे और कौन-कौन से राज्य हैं तो वो है आपके कुंबट। कुंबट ये आपका ट्रिक है याद करने का, K U M B A T, Kumbat याद रखिएगा। K for Karnataka, U for Uttar Pradesh, M for Maharashtra, B for Bihar, A for Andhra Pradesh and T for Telangana. ये छह राज्य हैं जहां पे आपको बाई कैमरल असेंबली देखने को मिलती है और इनको याद करने का ट्रिक है आपके कुंबट। उनमें से एक हमारा राज्य बिहार भी है जहां पे आपको बाई कैमरल असेंबली देखने को मिलती है, यानी कि यहां पे आपको विधानसभा भी देखने को मिलेगा और विधान परिषद भी देखने को मिलेगा, जिसको हम लोग लेजिस्लेटिव असेंबली या फिर लेजिस्लेटिव काउंसिल भी कहते हैं। अब मोस्ट इंपॉर्टेंटली हम लोग बात करते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली की बिहार के कॉन्टेक्स्ट में। तो लेजिस्लेटिव असेंबली की जब हम लोग बात करते हैं दोस्तों, तो बिहार में कितनी लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि कितनी सीट्स हैं आपके लेजिस्लेटिव असेंबली में, तो आपको पता होना चाहिए 243 सीट्स आपको बिहार के लेजिस्लेटिव असेंबली में देखने को मिलती हैं। इसके अलावा एक और प्रश्न बीपीएससी आपसे पूछ सकता है कि भाई बताओ कि लेजिस्लेटिव काउंसिल यानी कि जो विधान परिषद है बिहार में, इसमें आपके कितने सीट्स आपको देखने को मिलते हैं। विधान परिषद जो आपके बिहार में है, यहां पे आपको कितने सीट्स देखने को मिलते हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है 75। अब एक और प्रश्न आप सबके अंदर एक बनता होगा या बनना चाहिए कि सर इनकी ड्यूरेशन क्या होती है, यानी कि इनकी अवधि क्या होती है। कोई अगर लेजिस्लेटिव असेंबली का मेंबर है तो उसकी अवधि क्या होगी, कोई अगर लेजिस्लेटिव काउंसिल का मेंबर है तो उसका ड्यूरेशन क्या होगा। तो दोस्तों हम लोग जब बात करते हैं ड्यूरेशन के बारे में, तो लेजिस्लेटिव असेंबली का जो ड्यूरेशन आपके होता है वो आपके होता है, यहां मैं लिख देता हूं, लेजिस्लेटिव असेंबली का जो ड्यूरेशन आपके होता है वो होता है आपके फाइव इयर्स, फाइव इयर्स। और जब हम लोग बात करते हैं लेजिस्लेटिव काउंसिल यानी कि आपके विधान परिषद के अवधि के बारे में, विधान परिषद के ड्यूरेशन के बारे में, तो वो आपको दोस्तों देखने को मिलता है आपके हर दो साल में, एवरी टू इयर्स, याद रखिएगा हर दो साल में one by third, one by third members आपके रिटायर्ड होते हैं। अब थोड़ा सा इसको आसानी से हम लोग समझते हैं। अगर हम लोग बिहार के बारे में बात करें तो बिहार के लेजिस्लेटिव काउंसिल में है आपके पचहत्तर, पचहत्तर का वन बाई थर्ड क्या हो जाएगा, पचहत्तर का वन बाई थर्ड क्या हो जाएगा, पच्चीस, राइट। तो हर दो साल में, यानी कि बिहार के कॉन्टेक्स्ट में हर दो साल में एवरी टू ईयर जो आपके 25 आपके लेजिस्लेटिव काउंसिल है, विधान परिषद के जो मेंबर्स हैं, एमएलसी जो हैं, वो आपके उनका अवधि जो है, उनका जो ड्यूरेशन है वो आपके खत्म होगा। तो इस तरीके से हम लोग समझ सकते हैं कि भाई इनका ड्यूरेशन कैसे होता है। तो हर दो साल पे वन बाई थर्ड जो है ये आपके रिटायर्ड होते हैं या फिर उनकी अवधि जो है आपके खत्म होती है। चलिए अब जरा हम लोग बात करते हैं बिहार के लेजिस्लेटिव असेंबली के बारे में।
यहां से भी आपके अमूमन क्वेश्चन बन जाते हैं कि भाई बताओ कौन सी पार्टी की कितनी सीट है, कहां से क्या क्या पोर्शन है। तो जब हम लोग बात करते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली के बारे में बिहार के, तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि लेजिस्लेटिव असेंबली जो आपके बिहार की है, ये आपके असेंबली है, 243 सीट है। वहां पे आप देखिए कितनी पार्टी की कितनी सीट है, मैं आपको अभी एक्सप्लेन करता हूं। सबसे पहले जो यहाँ के स्पीकर के बारे में आपको पता होना चाहिए, तो स्पीकर जो है आपके लेजिस्लेटिव असेंबली के वो कौन है, क्योंकि यहां से आपके क्वेश्चन अमूमन बनते हैं। अगर आपको पता हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिए विजय कुमार सिन्हा, जो कि बीजेपी पार्टी से हैं। विजय कुमार सिन्हा जो है आपके लेजिस्लेटिव असेंबली के आपके क्या हो जाएंगे, स्पीकर हो जाएंगे। और leader of opposition, leader of opposition की हम लोग बात करें तो आपके कौन है, तो लीडर ऑफ अपोजिशन आपके तेजस्वी यादव, तेजस्वी तेजस्वी प्रसाद यादव, ये आपके आरजेडी पार्टी से हैं और ये आपके लीडर ऑफ अपोजिशन आपके बिहार के विधानसभा में है। याद रखिएगा विधानसभा लेजिस्लेटिव असेंबली में है, लेजिस्लेटिव काउंसिल के अलग होते हैं, वो मैं आपको अगले स्लाइड में बताऊंगा, लेजिस्लेटिव असेंबली में है। अब जब हम लोग बात करते हैं यहां पे आपके कितने सीट्स हैं, तो 243 सीट्स हैं। अगर हम लोग बात करें बिहार के आपके लेजिस्लेटिव असेंबली में 243 सीट है और तकरीबन आपको मेजोरिटी पार्टी में आने के लिए, जैसे 243 का अगर हम लोग हाफ करते हैं तो ये आपके 123, तकरीबन आपके 123, ठीक है, या 100, 122, मतलब सिंपल सिंपल समझ लीजिए 122 कह लीजिए, 122, 122 सीट जो है ये आपके मेजोरिटी मार्क है। यहां तक आपको पहुंचना पड़ता है सीट बनाने के लिए, सरकार बनाने के लिए। तो हम लोग अगर बात करते हैं जो गवर्नमेंट में है बिहार में, यानी कि जो रूलिंग पार्टी है वो है एनडीए 127 सीट के साथ लेकर के, जिसमें बीजेपी के आपके सबसे ज्यादा पार्टी, सबसे अगर बड़ी पार्टी अगर बिहार विधानसभा में पूछी जाए तो वो है बीजेपी 77 सीटों के साथ। कभी-कभी आपसे प्रश्न बन सकते हैं कि भाई बताओ अभी राइट now ये करंटली डेटा है, करंट डेटा है आपका, आफ्टर आपके जो वीआईपी पार्टी के कुछ जो एमएलए हैं वो बीजेपी में मिल जाते हैं, उसके बाद का मैं डेटा आपको बता रहा हूं। तो अभी जो अगर आपसे पूछा जाए सबसे बड़ी पार्टी बिहार विधानसभा में कौन सी है, तो आपके प्रश्न का उत्तर हो जाएगा बीजेपी। उसके बाद आरजेडी, नंबर 2 पे आरजेडी, नंबर 3 जेडीयू, याद रखिएगा। तो रूलिंग पार्टी में भी बीजेपी, जेडीयू, हम और इंडिपेंडेंट, ये चार ऐसी पार्टियां हैं जो आपके रूलिंग पार्टी हैं। और अपोजिशन की सीट आपके 92 है, जिसको हम लोग महागठबंधन कह रहे हैं, महागठबंधन। और यहां पे आपके आरजेडी सबसे बड़ी पार्टी अपोजिशन की, सीपीआईएमएल 12 सीट, सीपीआई 2 सीट और फिर सीपीआईएम, सॉरी सीपीआईएम 2 सीट और सीपीआई आपके 2 सीट, याद रखिएगा।
अदर्स की हम लोग बात करते हैं, आईएनसी 19 और एआईएमआईएम आपके 5। तो अगर हम लोग बात करें बिहार के विधानसभा सीट्स की, तो ये कुछ आपके समीकरण आपको देखने को मिलते हैं। अब यहां से प्रश्न आपके कैसे बन सकते हैं? आपसे प्रश्न बनेगा बिहार विधानसभा की तीसरी सबसे बड़ी पार्टी कौन सी है, तो जेडीयू। पहली सबसे बड़ी पार्टी कौन सी है, बीजेपी। अपोजिशन की सबसे बड़ी पार्टी कौन सी है, आरजेडी। कितनी सीट्स हैं, तो ये सारे डेटा आपके पास हैं, बीजेपी 77, जेडीयू 45, आरजेडी 76। तो इस तरीके से आप यहां से क्वेश्चंस आपके बन जाएंगे और आप इन तरीके से इन सारे क्वेश्चंस को कवर अप कर सकते हैं। चलिए अब हम लोग बात करते हैं बिहार के लेजिस्लेटिव काउंसिल की, यानी कि बिहार के विधान परिषद की। तो जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि बिहार के लेजिस्लेटिव काउंसिल में आपके टोटल सीट्स जो आपको देखने को मिलती है वो आपको 75 देखने को मिलती है, और इन 75 में जो आपके 63 सीट्स हैं ये इलेक्टेड होते हैं, बाकी 12 जो होते हैं आपके नॉमिनेटेड होते हैं बाय बाय आपके गवर्नर। ध्यान रखिएगा इसको। तो जब हम लोग बात करते हैं यहां पे लेजिस्लेटिव काउंसिल की हम लोग बात करते हैं, तो लेजिस्लेटिव काउंसिल में जो अभी अभी जो प्रेजेंट का आपके जो करंट डेटा है वो कुछ ऐसा है, जो गवर्नमेंट में है आपके, यानी कि जो रूलिंग पार्टी है वो आपके एनडीए तिरपन सीट के साथ, जिसमें जेडीयू के आपके 28 सीट्स हैं। अगर आपसे कोई प्रश्न पूछेगा कि सबसे बड़ी पार्टी, याद रखिएगा सबसे बड़ी पार्टी बिहार विधान परिषद की कौन सी है, तो आपके प्रश्न का उत्तर हो जाएगा जेडीयू। जेडीयू के बाद दूसरे नंबर पे बीजेपी 22, उसके बाद तीसरे नंबर पे आरजेडी 11, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस चीज को आप लोग। चौथे नंबर पे आपके कौन सी हो जाएगी, आईएनसी, ठीक है, चौथे नंबर पे आईएनसी, आईएनडी कोई नहीं, आईएनडी इंडिपेंडेंट है, इंडिपेंडेंट। आईएनसी पार्टी अगर पूछा जाए तो आईएनसी हो जाएगी। तो ये रूलिंग पार्टी है तिरपन सीट्स के साथ, और अपोजिशन के पास तेरह है आपके, जिसमें आरजेडी ग्यारह और सीपीआई आपके दो देखने को यहां पे आपके मिलती है। तो ये आपके करंट सिनारियो है। इसके अलावा भी सीडीपीओ में क्वेश्चन आया था अभी रिसेंटली सीडीपीओ में कि भाई बताओ बिहार लेजिस्लेटिव काउंसिल यानी कि विधान विधान परिषद जो है बिहार का, उसके आपके लीडर ऑफ अपोजिशन कौन है? तो याद रखिएगा श्रीमती पूर्व मुख्यमंत्री श्रीमती राबड़ी देवी, याद रखिएगा राबड़ी देवी जो कि आरजेडी पार्टी से ताल्लुकात रखती हैं, ये आपके लीडर ऑफ अपोजिशन है। अगर आपको ये इस टाइप के सवाल अभी आपके रिसेंटली जो सीडीपीओ का एग्जाम हुआ था वहां पे आपके सेम क्वेश्चन डिट्टो पूछा गया था, अभी कुछ दिन पहले ही आपके एग्जाम हुआ तो वहां पे सेम डिट्टो क्वेश्चन ये पूछा गया था कि leader of opposition legislative council में आपको कौन देखने को मिलता है। तो इस प्रकार के आपके क्वेश्चन बन सकते हैं, याद रखिएगा।
इसके अलावा अगर आपसे कभी पूछ ले कि भाई बताओ बिहार लेजिस्लेटिव काउंसिल के आपके चेयरमैन कौन है, who is the chairman of Bihar legislative council, याद रखिएगा चेयरमैन आपके कौन है, तो अवधेश नारायण। याद रखिएगा चेयरमैन आपके कौन है, अवधेश नारायण। ये आपके कौन हो जाएंगे दोस्तों, तो ये आपके हो जाएंगे chairman, chairman of legislative council, याद रखिएगा दोस्तों। इसके अलावा हम लोग जब बात करते हैं, ये तो हमारे हो गए विधानसभा और आपके विधान परिषद के बारे में, और लेजिस्लेचर आई होप कि आपको बिहार का समझ में आ गया होगा, तो अगर समझ में आ गया तो एक बार लाइक कर दीजिए। इसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं बिहार के आपके एग्जीक्यूटिव यानी कि कार्यपालिका की, ये इमेज देखिए दिख रहा होगा आपको, कोई बता सकता है कमेंट बॉक्स में कि इमेज कहाँ की है, तो आप लोग को बता दूं ये इमेज है आपके राजभवन की। राजभवन वो जगह होती है जैसे कि राष्ट्रपति भवन जहां राष्ट्रपति रहते हैं, वैसे ही हर राज्य में आपके राजभवन होती है जहां पे राज्य के राज्यपाल यानी कि आपके गवर्नर रहते हैं। तो जब हम लोग एग्जीक्यूटिव के बारे में बात करते हैं यानी कि बिहार के एग्जीक्यूटिव के बारे में, तो जो executive power of the state है यानी कि जो बिहार राज्य या फिर अन्य राज्यों का जो एग्जीक्यूटिव पावर है वो आपके गवर्नर के हाथ में होता है, यानी कि राज्य की कार्यपालिका शक्ति जो होती है वो आपके राज्यपाल में निहित होती है, राज्यपाल के हाथ में होती है, वेस्टेड इन द गवर्नर. अब एक और प्रश्न आपके दिमाग में बनता होगा, सर गवर्नर को अपॉइंट कौन करता है, गवर्नर की नियुक्ति कौन करता है, तो यूनियन गवर्नमेंट यानी कि जो केंद्र सरकार होती है वो आपके गवर्नर की नियुक्ति करती है। इसको ध्यान रखिएगा, जो केंद्र सरकार होती है वो आपके गवर्नर की नियुक्ति करती है। मुझे फटाफट आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, ये आप लोग का होमवर्क हो जाएगा। Under which article appointment of governor जो है कौन सा आर्टिकल के तहत होता है, कोई आर्टिकल है भी या नहीं है, अगर है तो कौन सा आर्टिकल है, फटाफट बताइएगा कमेंट बॉक्स में और ये आपका होमवर्क हो जाएगा। इसके अलावा गवर्नर जो है आपके, गवर्नर जो है, गवर्नर जो है एक्ट करता है एज ए मतलब कि advice of the council of minister headed by the chief minister. इसका मतलब यह हुआ कि राज्यपाल मुख्यमंत्री की अध्यक्षता वाली जो मंत्री परिषद की सहायता और सलाह पर कार्य करता है, यानी कि जो राज्यपाल है वो मुख्यमंत्री जो एडवाइस देगा, यानी कि मुख्यमंत्री अगर मान के चलिए कि कोई मुख्यमंत्री है, वो मुख्यमंत्री अपने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर यानी कि उनकी जो मिनिस्ट्री है वो मिनिस्ट्री में कौन लोग होंगे, कैसे होंगे, इनके बारे में गवर्नर को बताएगा और गवर्नर फिर उनको अपॉइंट आपके करेंगे। इसके अलावा हम लोग अगर बात करते हैं चीफ मिनिस्टर यानी कि जो मुख्यमंत्री है वो मुख्यमंत्री अपने मुख्यमंत्री जो है अपने जो आपके मंत्री परिषद है उनके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है उनके साथ कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होता है असेंबली के लिए। ये, ये आपके समझिए कि वन ऑफ द फीचर्स होती है आपकी पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के बारे में या पार्लियामेंट्री सिस्टम के बारे में कि जो आपके चीफ मिनिस्टर होते हैं वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं, वो जवाबदेह होते हैं। तो मुख्यमंत्री के साथ साथ मंत्रिपरिषद जो है सामूहिक रूप से विधानसभा के लिए जिम्मेवार आपके होते हैं और इस तरीके से हमारे बिहार राज्य या अन्य राज्यों की कार्यपालिका चलती है। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट चीज, जो आपके चीफ सेक्रेटरी हैं is the head of head of permanent executive. जो मुख्य सचिव होते हैं वो आपके स्थायी कार्यपालिका का प्रमुख होता है। अभी जो मुख्य सचिव कैसे लोग बनते हैं, तो मुख्य सचिव ऐसे लोग बनते हैं कि हम लोग बीपीएससी के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपका बीपीएससी एग्जाम क्लियर हो जाएगा, उस क्लियर एग्जाम हो जाने के बाद आप एसडीएम बन जाएगा, क्योंकि अब हम एसडीएम बन के रहेंगे, हमारे चैनल का थीम है। और एसडीएम बनने के बाद आप प्रमोशन पे प्रमोशन पे प्रमोशन लेते लेते आप यहाँ तक पहुंच सकते हैं। तो जो चीफ सेक्रेटरी होता है ये आपके हेड होता है आपके परमानेंट एग्जीक्यूटिव का, यानी कि जो मुख्य सचिव अस्थायी कार्यपालिका का आपके होता है प्रमुख। तो इसको आप लोग दिमाग में रखिएगा, ये हमारे बिहार राज्य की एग्जीक्यूटिव है। इसके अलावा जब हम लोग बात करते हैं हमारे बिहार राज्य के जुडिशरी के बारे में, न्यायपालिका के बारे में, तो ये इमेज देखिए, ये पटना हाई कोर्ट की आपकी इमेज है। यहां से आपके अमूमन क्वेश्चन बनते हैं कि पटना हाई कोर्ट आपके एस्टेब्लिश कब हुआ था, तो पटना हाई कोर्ट आपके नाइन्थ ऑफ फरवरी 1916, इसको ईयर को याद कीजिएगा, ये बीपीएससी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है कि पटना हाई कोर्ट आपके कब एस्टेब्लिश हुआ था दोस्तों, तो पटना हाई कोर्ट आपके 9 फरवरी 1916 को आपके एस्टेब्लिश हुआ था। कौन से एक्ट के तहत, यानी कि कौन से एक्ट के तहत, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1915, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट याद रखिएगा, तो आपके 9 फरवरी 1916 को स्थापित किया गया था और फिर उसके बाद बाद में इसको भारत सरकार अधिनियम 1915 के तहत संबंध किया गया। ध्यान रखिएगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1915 के तहत आपको ये किया गया। इसके अलावा अभी बीपीएससी का सीडीपीओ का एग्जाम हुआ था, वहां पे क्वेश्चन आपके पूछा गया था, who is the chief justice of Patna high court, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा संजय करोल। संजय करोल जो है, ये इनकी इमेज मैंने लगा रखी है, ये संजय करोल, माननीय संजय करोल। ये जो संजय करोल है ये आपके पटना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस है। याद रखिएगा पटना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन है, संजय करोल है। एक और प्रश्न यहां पे मैं आपको बताना चाहूंगा, अभी करंटली पटना हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस को मिला करके टोटल कितने जजेज हैं, तो चीफ जस्टिस को मिला करके टोटल जो आपके न्यायाधीश पटना हाई कोर्ट में अभी हैं वो हैं आपके 15। नोट डाउन कर लीजिएगा, very important point, very important fact. Patna high court में चीफ जस्टिस को मिला करके जो आपके आ, मतलब कि टोटल मिला करके जो आपके जजेज हैं वो हैं आपके 15, याद कीजिएगा। और अभी आपके जो करंटली चीफ जस्टिस हैं वो हैं आपके संजय कैरोल, याद रखिएगा। कब से हैं, तो 2019, 2019 से हैं। कब तक रहेंगे, इनका रिटायरमेंट कब होगा, तो 2023, 2023 में इनका रिटायरमेंट आपके होगा। इसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं पहले पटना हाईकोर्ट के पहले चीफ जस्टिस कौन थे? तो याद रखिएगा honourable sir Edward honourable sir Edward Maynard Deschamps chairman. ध्यान रखिएगा माननीय sir Edward Maynard Deschamps Thames Champs आपके चेमियर। ये वो शख्स हैं जो आपके पहले पटना हाईकोर्ट के पहले चीफ जस्टिस ये हैं आपके सर एडवर्ड। सर एडवर्ड करके याद कर लीजिए, आपके एग्जाम में अगर डायरेक्टली वन ऑन वन क्वेश्चन आ जाए तो आप आसानी से इन क्वेश्चनों को कर पाए। तो इस तरीके से दोस्तों हम लोगों ने आज की इस क्लास में जाना आपके लेजिस्लेटिव, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी के बारे में। तो दोस्तों आ, ये इतना सब कुछ हो जाने के बाद मैं उम्मीद करता हूं कि एक क्लास से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला हो, जानने को मिला हो। तो क्लास अच्छी लग रही हो तो एक बार लाइक जरूर कीजिएगा और एक बार अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और अगर आपके कोई प्रश्न है मुझसे अगर आप पूछना चाहते हो तो ये मेरे आईडीज़ हैं, याद रखिएगा। ये इंस्टाग्राम आईडी है, ये मेरा फेसबुक आईडी है, ये मेरा ट्विटर आईडी है, ये बेसिकली मेरा मेल है। अगर आप में से कोई भी प्रश्न या फिर आपको पूछने हो तो इन सब जगहों पे जा करके आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो और कोई भी आपके सवाल, क्वेरी, कोई सजेशंस हो तो सब आसानी से आप यहाँ से पूछ सकते हो। सो मैं उम्मीद करता हूँ ये क्लास आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रही हो और आने वाले बीपीएससी एग्जाम में ये आपको बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा मार्क्स दिलवा दे और इसका इस्तेमाल आप एग्जाम में कर सके इस क्लास का। So thank you and thanks for joining the class. Thank you.